अस्सलाव अलेकूं फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कश्मीरी स्नैक याज ये हम चावल के आटे और अख्रोड की गिरियों के साथ बनाते हैं और ये बहुत मज़े की बनती है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमेच चाहिए इसके लिए चावल का आटा अख्रोड की गिरियां और गरम पानी हम इसमें एड़ करेंगे साल्ट एस पर ये टेस्ट और आदा स्पून हल्दी तो इसको हम मिक्स करेंगे आप याद रुखिएगा कि पानी गरम ही हो तो हम एड़ इसमें एड़ करेंगे पानी लेकिन आप थोड़ा थोड़ा ही पानी एड़ कीजिएगा क्योंकि हमें तो ये ज्यादा ना हाड और ना ज्यादा सॉफ्ट ये चाहिए इसका डू आप देखिए हमारा डू बहुत अच्छा बना है तो हमने एड़ किये हलके से क्रेश करने है और अब हम इससे फिर से इसके साथ मिक्स करेंगे और अच्छे से गुन देंगे तो हमारा आटा तयार हो गया है और हम इसके छोटी छोटी लू या बनाएंगे जैसे हम आम तोर पे रोटियों के पेड़े बनाते हैं तो अब हम इसे अंगुठे की मदद से इसे दबाएंगे और इसे अच्छी सी शेप देंगे आप देख सकते हैं अब देखिए कितनी अच्छी शेप इसमें आई है तो हम अब ऐसे ही सारे पेड़ों में शेप देंगे तो हम शेप देखिए कितनी शेपर अब देखिए हमारे सारे पेड़े तयार है अब हम आइल लेंगे इसे घर्म करेंगे हमारा ऑईल गर्म हो चुका है तो हम अब इसमें एड करेंगे याज याद रखेगा आप इसे सिम पे ही रखेगा आप ज्यादा हीट नहीं रखेंगे क्योंकि ये बाहर तो गोल्डन ब्राउन हो जाएगा लेकिन अंदर से ये नहीं पकेगा हलकी आँच आप रखेगा अपनी गैस की आप देखिए हमारे स्नाइक गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब हम इसे निकालेंगे आप किसी टीशू पेपर में इसे रखेगा क्योंकि इसका एकसर जो आईल होगा वो टीशू पेपर में आ जाएगा तो हमारे याज रेडी हो चुके हैं आप प्लीज इसे गर पर ट्राई कीजेगा और मुझे अपने फीड़बैक्स सेंड कीजे और मेरी चैनल को लाइक शियर और सबस्क्राइब जरूर कीजेगा अगर आप नए हो तो प्लीज शियर सबस्क्राइब जरूर करना अलाँ